हेलो दोस्तों वेल्कम तुमारी यूटूब चैनल तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहा है हम असूर एक्टर्स हिवा नवाब के बारे में इनके बारे में जानने से पहले अगर आप हमारी यूटूब चैनल पर नए है तो हमारी यूटूब चैनल को सस्क्राइब करें और वेल आइकन को दवाना ना अबोले जिसे कि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो आए दोस्तों हम बात कर लेते हैं हिवा नवाब की लाइफ स्टाइल के वारे में हिवा नवाब एक भारतिया टेलीविसन अभी नहीं थी है जो हिंदी टेलीविसन में काम करती है अगर बात की जाए इनके जन्म की तो हिवा नवाब का जन्म 14 नवंबर 1986 को इस्टोबरी उत्तर प्रदेश में हुआ था वैं बच्पन से वैब शाय की एक्छा रखती थी लेकिन आसफल होकर उन्हें प्रदर्शन और भूगोल की दुनिया में जाना पड़ा बात कर दी जाए हिवा नवाब की स्कूली सिक्षा के बारे में तो हिवा नवाब ने बिशप पॉंड नवाब उसली मा का नाम रुशा नवाब हैं और उनकी एक छोटी बहन भी है अगर बात कर ले जाए हिवा के रिलेशनशिप के वारे में तो वे अपने सहय कलाकर पल भी पुरी के साथ रिलेशन्शिप में है उनके मुलाकात 13 सासुमा के सैट पर हुई थी तो आए दोस्तो हम बात कर लेते हैं हिवा नवाब के टेलिविजन करियर के बारे में नवाब ने अभिने करियर की शुवात एक बालकलाकार के रूप में फिर कोई है में डाले की भूमिका से की थी उनकी अगली भूमिका साथ फेरे सलोनी का सफर में सलोनी की दत्तक बेटी शोयता सिंग की थ उसके बाद हुनोंने अविनेसे ब्रेक ले लिया, नवाबने Starplus के तेरे शहर में अमाया मात्रो गुपता का किरदार निभाया, इसके बाद उनोंने दीरे-detीरे का रिप्रजाइट वर्जन भी गाया, नोने GTV के मेरी सासुमा में परी सिनासिंह सिंग चौहन का किरदार इसके बाद 2023 नवाब स्टार प्लस प्रकशाना उज़ा के सांट जहनक नहां पूंड रहनाबॉस की मुक्ष भूमी कने बाइए इस सीरियल में इनको मेंन रोल प्ले करने का मौका मिला बात कर लिजाए हिवा की फेबरिट चीजों के वारे में और शौक के वारे में हिवा की फेबरिट अभी नीता है सारुप खान और इनकी कुछ शौक भी है टांस करना गाना गाना टीवी देखना और इनका फेबरिट कलर है पिंक और खाने में इनको समोसा जलीवी राजमा च चावला और चॉकलीट पसंद है।